पहली रसोई में रीमा का हुआ बुरा हाल की बेज़ती करती है कि मुझे तुम्हारी मदद की कोई जूरत नहीं है मैं खुच से कर सकती हूँ वैसे भी ये मेरा रसोई का रस्म है और तुम इस घर में कुछ दिन की ही महमान हो तो प्लीज मेरे मामले में नहीं पड़ो तो अच्छा है जिसके बाद सिमर वहां से चली ज हो जाता है और वह काफिज जादा टैंशन में आ जाती है और इसके बाद हम आपको बता दे फिर दीमा जो है ठक हार कर सिमर से मदद मांगती है रिमा सिमर से कहती है कि प्लीज सिमर तु मेरी मदद कर तो अपनी बेहन की इसद बच्चा वर नसब कच्रा हो जाएगा रसोई की रस्में जहां पर सिमर जो है वो रिमा को मूतोड जवाब देते हुए कहती है कि दी मैं तो इस घर में मेहमान हो ना तो मैं कैसे आपके मदद कर सकती हूँ जहाँ पर हम आपको बता रहे कि सिमर की बात से रिमा काफिज जादा शौक्ट हो जाती है अब यह देखना काफ झाल